So hey guys, welcome back you all to this channel Trader Tank community में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के लिए कौन कौन से लेवल वर्क करने वाला है, because कल Nifty का एक्सपायरी है, सो हमें कल एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। जैसा कि आज हमने देखा है मार्केट में ओवरऑल सेंटिमेंट जो था लगभग वो साइडवेज टू बुलिश था, तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट हमें कल देखने को मिलेगा, क्योंकि आज पूरा दिन मार्केट कुछ नहीं किया, जस्ट टाइम स्पेंड किया और छोटे छोटे ट्रेडर्स का स्टॉप लॉस खाया एंड ऑप्शंस बायर का थीटा डीके लेके गया। बस इससे ज़्यादा कुछ मार्केट में आज हुआ नहीं है। सो हम कल के लिए कौन कौन से लेवल्स को प्ले करेंगे, कल हम कैसे कैसे गेम को प्लान करेंगे, हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे एंड साथ ही साथ में हम इसके ऊपर भी थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे कि हमने जो investment प्लान के बारे में बात किया था हम उसमें कैसे कैसे आगे बढ़ेंगे, क्या क्या चीज़ें और भी हो सकती है। कुछ एक स्टॉक्स को मैंने फिगर आउट किया है तो फिर हम उसके ऊपर भी बात करेंगे, मैंने क्यों चूज़ किया, उसके ऊपर क्या रीज़न है, ठीक है। अगेन मैं पहले सबसे पहले Disclaimer दे देना चाहता हूँ, not a sebi registered, मेरे किसी भी बातें को पर्सनली नहीं लेना है, जस्ट my personal opinion रहता है। अपने किसी भी ट्रेडिंग एक्शंस या फिर investment प्लान करने से पहले अपने financial Advisor ज़रूर कंसल्ट कर ले, उसके बाद ही आप कोई चीज़ों को प्लान करें, because I am not a sebi registered. This is disclaimer of this video, ठीक है। <clears throat> मैं just for education purpose video बनाता हूँ ताकि कुछ एजुकेशन मिल सके। चलो ठीक है। सो सबसे पहले आज देख सकते हो कि ये जो लेवल्स थे, ये लेवल्स ऑलरेडी मैंने पहले ही दे रखा था। कल मैंने लेवल अपलोड नहीं किया because मुझे मालूम था कि ये जो लेवल्स हैं ऑलरेडी हमारे पहले से जो लेवल्स हैं वही काम करने वाले हैं, उसके अलावा किसी लेवल को फिलहाल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हाँ, आज लेवल की ज़रूरत पड़ने वाला है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो, सारे लेवल्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। <clears throat> Telegram पे भी पोस्ट कर दूंगा, और अगर ये वीडियो देखते हो तो आपको एनालिसिस भी मिल जाए कैसे कैसे गेम को प्लान करना है, ठीक है। सो आप देख सकते हो मार्केट यहाँ पे ओपन होता है, ओपन होने के बाद यहाँ पे ओपन होने के बाद मार्केट ऊपर जाता है, थोड़ा नीचे आता है, फिर यहाँ पे एग्जैक्टली हमारे लेवल से टकराता है, नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर इस लेवल से टकराता है, फिर नीचे आता है, फिर कहीं ना कहीं हमारे लेवल पे आकर के मार्केट क्लोजिंग देता है। सो कहीं ना कहीं ये लेवल बहुत ही परफेक्टली प्ले किया कल के आज के डेट में, ठीक है। सो हमारे लिए कल कौन कौन सा लेवल हो सकता है हम उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं <clears throat> जो हमारा लेवल काम करने वाला है कल के लिए, वो हम सिंपली इस लेवल को यहाँ शिफ्ट करेंगे और इसको हम यहाँ शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसको सबसे लोअर पॉइंट पे लाएंगे, एग्जैक्टली यहाँ, ओके। लेवल्स को ड्रॉ कर लें सभी लोग, this is our levels. And उसके बाद हमारे पास जो लेवल आएंगे वो ये निकल के आएंगे, ठीक है। चलो, एंड then अगर हम प्रीवियस डेटा में थोड़ा बहुत भी जाएंगे, डीप डाइव करने की कोशिश करेंगे, so we got some level around this this one, okay perfect. <coughs> सो हमारे लिए जो कल के लिए जो लेवल्स वर्क करने वाला है वो ये चार लेवल्स हैं नीचे के, उसके बाद ये ऊपर का लेवल है रेजिस्टेंस। अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है सो कल के लिए हम क्या प्लान कर सकते हैं बैंक Nifty में। अगर मार्केट, अगर मार्केट इस जोन में कहीं भी ओपन होता है, इस जोन में कहीं भी ओपन होता है, ठीक है, सो या तो मार्केट यहाँ सपोर्ट लेकर के यहाँ पे आकर के फिर टाइम स्पेंड करके इसको ब्रेकआउट करे तो हम यहाँ तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड अगर मार्केट नीचे आकर के लोअर ब्रेकडाउन करता है तो फिर हम यहाँ तक का टारगेट फर्स्ट एंड सेकंड, फिर अल्टीमेटली मार्केट यहाँ तक तो आकर के नहीं रुकेगा। एंड इसको भी ब्रेकडाउन करता है तो हम एक नीचे के साइड बड़ा मूव देख सकते हैं। बट अगर मार्केट जहाँ तक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, आप देख, देख सकते हो कि मार्केट एक कहीं ना कहीं अपसाइड मूव करने की तैयारी में है। सो यहाँ से हमें एक रिकवरी भी देखने को मिल सकता है। और ये ट्रेंड लाइन में ध्यान में रखना, अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है तो कुछ ना कुछ ये लेवल वाइज आप टारगेट बुक करते हुए चलना, ठीक है। तो ये लेवल्स को ध्यान में रख लो। अगर मार्केट यहीं पे आकर के फिर से टाइम स्पेंड करता है तो ब्रेकआउट हम बहुत अच्छा देखेंगे, यहाँ तक हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। एंड अगर मार्केट यहाँ पे ओपन होकर के नीचे की ओर ऐसे करके यहाँ पे आकर के ब्रेकडाउन करता है तो हम यहाँ तक फर्स्ट टारगेट, फिर यहाँ तक सेकंड टारगेट, और ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन सेम टाइम पे होगा, यह ध्यान रखना। ये जो ट्रेंड लाइन आ रहा है इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन सेम टाइम पे होगा। तो ट्रेंड लाइन का अगर ब्रेकडाउन होता है तो हम यहाँ तक का टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे, और अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो हम यहाँ तक का टारगेट ईजिली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So this is the analysis of bank Nifty, और ये लेवल्स कम कर, काम करने वाले हैं कल के मार्केट में बैंक Nifty में। ओके, Nifty के कौन कौन से लेवल्स हैं <clears throat> आप देख सकते हो। Nifty हमारे लेवल्स बहुत ही परफेक्टली वर्क कर रहे हैं, है ना। आप देख सकते हो ये लेवल सारे पहले के दिए हुए हैं। मार्केट नीचे आता है, एक्जैक्टली सपोर्ट लेता, ऊपर जाता, फिर रेजिस्टेंस लेता, फिर नीचे आता, फिर सपोर्ट लेता, फिर ऊपर जाता है, थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस करके ब्रेकआउट करता है। तो हम ये वाला लेवल आपको पहले ही दे चुके थे कि 21,580 के आसपास अगर आपको ब्रेकआउट मिलता है अच्छे कैंडल क्लोजिंग के साथ, जो कि हमें यहाँ पे मिला, तो ये मोमेंटम ईजिली कैप्चर कर लेना। और आप सबने कैप्चर भी किया होगा, मुझे पूरा उम्मीद है। मैंने टेलीग्राम पर आप सबको मैसेज डाला था, ठीक है, और मैंने यहीं कहीं बोला था कि Nifty वन साइडेड बुलिश है, ठीक है। Nifty क्या है, बुलिश है, है ना। तो ये मैंने टेलीग्राम पे पोस्ट कर दिया। टेलीग्राम अगर आप ज्वाइन नहीं किया और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक एक अपडेट फ्री ऑफ कॉस्ट आप सबको देते रहता हूँ। सो मेक श्योर कि जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले। सो <clears throat> कल के लिए बैंक Nifty का कौन कौन सा लेवल होने वाला है वो हम देखने की कोशिश करेंगे, है ना। सबसे पहले ये वाला हम डिलीट कर देते हैं, just wait just wait. Nifty के कल एक्सपायरी है तो हम थोड़ा अच्छे से ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। One second, okay, so perfect. ये लेवल को हम यहाँ पे लेके आ सकते हैं, परफेक्ट।
Perfect, this is our support and this is our heavy support, not simple support, है ना। <clears throat> उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक ये लेवल निकल के आएगा एंड उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक ये लेवल निकल के आएगा। So this are the levels for Nifty. Nifty में कल हीरो ज़ीरो प्लान करना होगा, तो इसके अकॉर्डिंग, इस लेवल के अकॉर्डिंग ये प्लान करना। एंड हीरो ज़ीरो में एक बात हमेशा ध्यान रखना, कभी भी प्रीमियम आप जो भी बाय करो हीरो ज़ीरो करने के लिए तो कभी भी नेकेड बाय मत करना, ठीक है। नेकेड का मतलब तो पता है, सिर्फ कॉल या सिर्फ पुट बाय मत करना, क्योंकि अगर थोड़ा सा मोमेंटम आपके अगेंस्ट में हुआ तो आपका सारा कैपिटल वाइप आउट हो सकता है। So please don't do naked hero zero type trading, ठीक है। अगर आपको करना भी वैसे तो ये चीज़ें सेफ नहीं होती, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, लेकिन अगर आपको करना है तो आप नेकेड नहीं, हेजिंग कर लेना, ठीक है। हो सकता है थोड़ा दूर का प्रीमियम ले लो, एक दो रुपये का ही हेजिंग कर लो, लेकिन कर लो एटलीस्ट, ताकि आप सेफ साइड रहो। थोड़ा कम पैसा बने वो चलेगा, बट, अ, ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ये सारे लेवल्स है, अगर मार्केट इसको ब्रेकआउट करता है तो फिर हम इजीली यहाँ तक का टारगेट देख सकते हैं। ब्रेकआउट का सिनेरियो सिंपल क्या होता है कि मार्केट किसी लेवल को अगर ब्रेकआउट करेगा तो एटलीस्ट कम से कम चार पाँच कैंडल वहाँ पर टाइम स्पेंड करे, देन स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग के साथ ब्रेकआउट करे, तो फिर हम नेक्स्ट लेवल का टारगेट ईजिली देख सकते हैं। और अगर मार्केट यहाँ कहीं खुल के फिर यहाँ कहीं आता है तो ये रेजिस्टेंस फेस करेगा, तो हम एक छोटा सा पुल बैक यहाँ तक देख सकते हैं, फिर अगेन बाइंग आ सकती है। और अगर यहाँ टाइम स्पेंड करके नीचे आता है तो हम यहाँ तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और यहाँ भी टाइम स्पेंड करके ब्रेक डाउन करता है तो फिर हम यहाँ तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो कल के लिए हम ऐसे ही प्लान करेंगे। जब बाकी देखना है कल मार्केट ब्रेकआउट करता है या फिर नीचे की ओर आके पुल बैक लेके बाउंस बैक करता है या फिर इसको, अ, कंसोलिडेट करके फिर नीचे की ओर ब्रेक डाउन करता है। सो देखना ये होगा कल मार्केट कैसे कैसे करता है। हमारे पास लेवल्स हैं तो ऑलरेडी हम बहुत अच्छे से सिक्योर्ड रहेंगे, तरीके से प्लान करेंगे, जो लेवल्स होगा उसी के अकॉर्डिंग हम प्लान करेंगे ताकि हमारा risk reward ratio stop loss target बहुत ही प्रॉपरली सेट हो सके, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग ही प्लान करना है। ओके, सो हमने ये चीज़ें आप सबको डिस्क्लोज कर दिया। और जो मैंने investment की बात कही थी उसमें से आप देख सकते हो हमने जो टाइटन रखा है, Tata Motors, Infosys, Coal India, ITC, Exide Industry, Genser and Reliance Power, जिसमें आप मेरा होल्डिंग देख सकते हो। आप मैं आपको, मैं आपको होल्डिंग दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा अकाउंट है, अगर ध्यान में हो तो F M C three nine five, ठीक है। कोल इंडिया इसको मैंने ऐड किया, Exide Industry, Infosys, I T C, Reliance Power, ये स्मॉल कैप मैंने ऐड किया, थोड़ा सा कुछ अपने बारे में सोच के ही कुछ अच्छा एनालिसिस मैंने किया है। बट अगेन मैं बता दे रहा हूँ जितने भी ये मैंने पोजीशन बनाया इसको देख करके आप कोई पोजीशन मत बनाना, क्योंकि मैं ये सारे पैसे जो डाला हूँ इसको गंवाने के लिए मैं तैयार हूँ, ठीक है। मुझे कोई आपत्ति नहीं है, तभी मैंने ये पैसा डाला, because StockMarket is a risky business. आप ये मत सोचना कि मैं यहाँ पे डाल रखा हूँ तो मेरे को प्रॉफिट होगा तो आप भी इसको देख करके प्रॉफिट बना लो, because ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। तो मैं बस just for the sake of information कि आपको ये बताना चाहता हूँ कि हाँ, जो मैंने प्रॉमिस किया, जो मैंने बताया वो चीज़ मैं कर रहा हूँ, सिर्फ ये नहीं कि आपको बोल दिया, ठीक है। तो मैंने ट्वेंटी ईयर्स का प्लान ही रखा है। अगर आप मेरा ये वाला पोर्शन देखोगे, ये देखो, जस्ट वेट, ये देखो यहाँ पे ट्वेंटी ईयर्स प्लान करके आ रहा है ना, इसमें ये जितने भी स्टॉक्स हैं मैं ट्वेंटी ईयर्स के लिए मैं इसको होल्ड करूँगा, ठीक है। सो हमारा स्टॉक्स आप देख लो, कोल इंडिया दस क्वांटिटी, एक्साइड इंडस्ट्री पाँच क्वांटिटी, इन्फोसिस दो क्वांटिटी, आईटीसी एक क्वांटिटी, रिलायंस पावर चार क्वांटिटी, टाटा मोटर्स तीन क्वांटिटी, टाइटन दो क्वांटिटी एंड जेन टेक्नोलॉजी दो क्वांटिटी। अब ये धीरे धीरे मैं इसको एवरेज करता जाऊंगा, जब भी मुझे डिप मिलेगा मैं बाई करते जाऊंगा एंड हर महीने एनी how एक दो चार पाँच जैसे भी जितना भी क्वांटिटी ट्वेंटी थाउजेंड में आएगा उतना मैं ऐड करते हुए चला जाऊंगा। और जब भी मुझे एक डिप मिलेगा अराउंड ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट का जब भी मुझे करेक्शन मिलेगा मैं इसमें एक बड़ा investment करूंगा। So this is our investment portfolio और मैं इसका शुरुआत दो हज़ार तेईस से कर रहा हूँ और अप टू ट्वेंटी ईयर्स तक तो मिनिमम इसमें करना ही है। टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट किया है, ठीक है। और मुझे पूरा उम्मीद है मैं इस पर कंसिस्टेंट रहूँगा। बाकी देखते क्या होता है। और आप सभी एनालिसिस को दिमाग में रख लो, कल Nifty का एक्सपायरी है तो जैसे जैसे मैंने प्लान किया है उस तरीके से आप देख सकते हो, लेवल्स आप ड्रॉ कर लो, लेवल्स बहुत परफेक्टली वर्क करते हैं, वो आप भी जानते हो, मुझे कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं। सो that's all, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye, take care and have a nice day. और बहुत ही जल्द हम कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं, आपको बहुत जल्द रिवील करके बताएंगे। That's all, thank you so much, bye, take care and thank you so much for giving your precious time again.